पार्टी की इस गवरोशाली यात्रा के आज 41 साल पूरे हो रहे हैं। ये 41 वर्ष इस बात के साक्षी हैं कि सेवा और समर्पन के साथ कोई पार्टी कैसे काम करती है। ये 41 वर्ष इस बात के साक्षी हैं कि सामान्य कारकरता का तप और त्याग किसी भी दल को कहां से कहां पहुँचा सकता है। देश का शायद ही कोई राज्य होगा, कोई जीला होगा जहां पार्टी के लिए दो दो तीन तीन पिडियां न खब गई हो। मैं इस अउसर पर जनसंग से लेकर के भारतिय जनता पार्टी तक राष्ट्र सेवा के इस यग्य में अपना योगदान देने वाले हर व्यक्ति को आदर पुर्वक नमन करता हूँ। डॉक्टर शामा प्रुशाद मुखर जी, पंडित दिन्दार उपादय जी, अटलवी हरिवाजपई जी, कुशाबा उठाकरे जी, राजमाता सिंधिया जी। ऐसे अंगिनत महान व्यक्तित्वों को बीजेपी के प्रतेक कार्यकरता की तरफ से मैं आदर पुर्वक सरधांजली देता हूँ, सरधा सुमन अर्पित करता हूँ। पार्टी को आकार देने वाले, पार्टी को विस्तार देने वाले, हमारे आदरनी अडवानी जी, आदरनी मुलिमन और जोशी जी, जैसे अनेकों वरिष्टों का आशिरवाद भी हमें लगातार मिलता रहा है। पार्टी को अपना जीवन समर्पित करने वाले, ऐसे हर वरिष्ट जन को भी मैं प्रणाम करता हूँ। साथियों, भारतिये जनता पार्टी के लिए हमेशा ये मंत्र रहा है कि व्यक्ति से बड़ा दल और दल से बड़ा देश। ये परंपरा डॉक्टर शामा प्रसाज मुखर जी से लेकर आज तक अनवरत चली आ रही है। डॉक्टर शामा प्रसाज मुखर जी के बलिजान की शक्ति है कि हम वो स्वप्न पूरा कर पाए। आर्टिकल 370 हटा कर कश्मीर को समयधानी एक अधिकार दे पाए। हम सभी ने देखा है कि कैसे अटल जी ने एक वोट से सरकार गिरना स्विकार कर लिया लेकिन पार्टिके आदर्सों से समझोता नहीं किया। आपात काल में लोगतंत्र की रक्षा के लिए हमारे कारकरताओं ने कैसे कैसे कश्ट सहे लोगतंत्रिक नहीं तिक ताके कैसे कैसे उधार्ण दिये हमारे देश में राजनितिक स्वार्थ के लिए दलों के तूटने के अनेकों उधार्ण है लेकिन देशित में लोकतंत्र के लिए दल के विलेगी घटनाएं शाहिदी कहीं नजर मिलेगी भारतिय जनसंग ने ये करके दिखाया था जनसंग से लेकर अभी तक ये तप ये तपस्या हमारे कारकरताओं के लिए बहुत बड़ी प्रेणा है साथिया पिछले साल कोरोना ने पूरे देश के सामने एक अभुद्पुर्व संकट खड़ा कर दिया था तब आप सब अपना सूख दुख भुल कर देश वाज़्चों की सेवा में लगे रहें आपने सेवा ही संगठन का संकल पलिया और उसके लिए आप डटे रहें लगे रहें और लोगों की सेवा करते रहें जो काम आप गाउं गाउं में शहरों में कर रहे थे घर गर पहुंच रहे थे वैसा ही कुछ काम अंतोदय की प्रेणा से भाज़पा की सरकारे चाहे केंद्र हो या राज हो अपना दाई तो निभाती रहें गरीब कल्याण योजना से लेकर बंदे भारत मिशन तक हमारे सेवाभाव को देश ने मैसूस किया है यही नहीं इसी संकट काल में देश ने नए भारत का खाका खिचा और आत्म निर्भर भारत अभ्यान शुरू किया आज आत्म निर्भर भारत अभ्यान गाउं गरीब का किसान का मद्दूर का दलीत का वंचित का महिलाओं का युवाओं का हर किसी का स्वयम का एक प्रकार से अभ्यान बन गया है आज भाजपा से गाउं गरीब का जुड़ा इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि आज वो पहली बार अन्तियोदय को साकार होते देख रहा है 21 स्थी में जिन युवाओं ने जन्म लिया है वे आज भारतिय जन्तापाटी के साथ है भाजपा की नीतियां भाजपा के प्रयासों के साथ है साथियों गांधी जी कहते थे कि निर्णय और योजनय वो हो जो समाज की आखरी पंक्ती में खड़े व्यक्ति तक लाब पहुचाए गांधी जी की उसी मुल भावना को चरितार्थ करने के लिए हमने अथत प्रयास किया है लास माइल डिलिवरी हमारी यां कहा जाता था लेकिन आज देश का सामान ने मानवी लास माइल डिलिवरी को साक्षात अनुभव कर रहा है देश के हर गरीब के पास बैंक अकाउंट हो देश के हर गरीब के पास पक्की छत हो देश के हर गरीब को सौचाले की सुविधा मिले हर रसोई में गैस कनेक्शन हो हर घर में बिजली कनेक्शन हो हर गरीब को इलाज की सुविधा हो हर गाउं में अप्टिकल फाइबर हो ऐसी अंगिनित बातें जो समाज के आखरी व्यक्ति हो क्या देश का आखरी इलाका हो इसके लिए भाजपा सरकारें चाहिए केंद्रव हो या राज में हो हम सब मिल करके दिन राँ आप महनत की है अपने लक्षों को पाकत दिखाया है और इन निर्णवों को इन योजनवों के शुरू करने के पीछे सबसे बड़ी बज़े यही है कि हम संगठन में रहते हुए भी ऐसे ही कार्य करते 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 आगे बढ़ रहे हैं इसलिए जब सरकार में आते हैं तो और तेज गती से इस दिशा में काम करते हैं हमारी कारशाली है हम किसी से कुछ भी छिनते नहीं है और छिने बिना भी दुसरे के हक्या उसे मिले इसमें जागरुत प्रयास करते हैं हम हर व्यक्ति तक पहुँचते हैं उसकी आवशक्ता पर पूरी संवेदन सिल्का से काम करते हैं साथियों हमारे देश में अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा छोटे किसान है इन किसानों की संख्या दस करोड से भी अधिक है पहले जो सरकारे रही उनकी प्राप्श्मिकताओं में ये छोटे किसान इन छोटे किसानों की जरूरतें ये कभी नहीं रही लेकिन बीते वर्षों में हमारी सरकार की कृशी से जुड़ी हर योजना के केंदर में छोटे किसान रहे चाहे नए क्रशी कानून हो, पियेम किसान सम्मान नीदी हो, किसान उत्पात संगाठन की व्यवस्ता हो, फसल बिमा योजना में सुधार करना हो, प्राकुर्तिक आपदा के समय किसानों को ज्यादा मुवावचा सुनिशित करना हो, हर खेत को पानी की योजना हो, या फिर यूरिया की नीमकोटी की, ऐसे हर निर्णे का सबसे बड़ा लाप देश के छोटे किसानों को हुआ है, साथ क्यों, बीते वर्षों में हमारी सरकार के हर काम में, हर योजना में महिलाओं को प्राथ्विक्ता दी गई हैं, चाहे तीन तलाग के खिलाब कानून हो, गर्भवती महिलाओं को 26 सब्ता की चुट्टी हो, घर की रजिस्ट्री में महिलाओं को प्राथ्विक्ता देरी की बात हो, स्वच्छ भारत मिशन हो, उजवला योजना हो, मुद्रा योजना के तहद बिना गरंटी रून देना हो, रेडी पट्री वालों के लिए पी-म स्वनीदी योजना हो, सभी का लाब प्रमुकृप से हमारी देश की महिलाओं को, माताओं को, बेहनों को मिला है, साथियों, हमारे देश में सरकारों का मुल्यांकन, सरकार की शक्ती का अकलन, सरकार के परफान्वन्स की बाते, ज्यादा तर कौन सरकार कितनी बड़ी गोशना करती रही है, उसके ही आसपास रही है, लेकिन पहली बार इमान अदन बदल रहे हैं, अवधाना बदली हैं, हमारी सरकार का मुल्यांकन उसके डिलिवरी सिस्टम से हो रहा है, नीतियां भी, नियद भी और आखरी इंसान तक उस निर्णे को पहुँचाना, उस सुविधा को पहुँचाना, हकदार को हक पहुँचाना, ये हमारी सरकार की पिशेसा रही है, ये देश में सरकारों के कामकाच का नया मुल्मंत्र रहा है, बावजुद इसके दुर्पागी ये हैं, कि भाजपा अगर चुनाव जीते, तो इसे चुनाव जीतने की मशिन कहा जाता है, लेकिन दूसरे जब चुनाव जीतते हैं, तो पार्टी की वहाँ वाही, नेताओं की वहाँ वाही, नजाने क्या क्या कहा जाता है, इस तरह के दो मापदन हम देख रहे हैं, जो लोग कहते हैं, कि बीजेपी चुनाव जीतने की मशिन है, वो एक प्रकार से, भारत के लोकतंत्र की जो परिक्पक पता है, उसको समझी नहीं पाता है, वो भारत के नागरिकों की जो सूजबूज है, उसका आकले नहीं नहीं कर पाते हैं, वो उनके समझ के परे हैं, वो भारत के नागरिकों की आशा, अपेक्षाएं और उनके सपनों उससे कभी भी समझ नहीं पाते हैं, सच्चा ये हैं कि बीजेपी चुनाव जीतने की मशिन नहीं, देश और देश वास्यों का दिल जीतने वाला एक अविरल अनवरत अभियान है, हम पांच साल तक इमानदारी से जनता की सेवा करते हैं, सरकार में हो तब, सरकार में नहो तब, हर परिस्थिती में हम जनता से जुड़े रहते हैं, जनता के लिए जीते रहते हैं, और सच्चा ये हैं कि हम कभी गर्व नहीं करते हैं, कि हमारा दल जीता, हम हमेशा इस बात का गर्व करते हैं कि देश के लोगों ने हमें जीताया,